दोस्तों, IPL 2024 का आगाज 22 मार्च से होने वाला है, जिसमें अभी सिर्फ कुछ ही दिनों का समय बचा हुआ है और फैंस इसका बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। तो वहीं साथ ही सभी टीमें जोरों से अपनी तैयारी में लगी हुई हैं। लगभग सभी प्लेयर अपनी टीम से जुड़ चुके हैं। rcb यानी रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के कप्तान डुप्लेसिस और टीम के स्टार खिलाड़ी ग्लेन मैक्सवेल भी टीम के साथ जुड़ रहे हैं। लेकिन सबके दिलों की धड़कन रन मशीन virat kohli अभी तक अपनी टीम से नहीं जुड़े हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि rcb के पूर्व कप्तान virat kohli हाल ही में दूसरी बार पिता बने हैं, जिस वजह से वो इंग्लैंड के खिलाफ 5 मैचों की टेस्ट सीरीज भी नहीं खेल सके थे। लेकिन विराट आईपीएल में अपना कमाल दिखाने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। लेकिन कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक virat kohli अभी तक अपनी टीम rcb से नहीं जुड़े हैं, लेकिन वे जल्द ही अपनी टीम से जुड़ जाएंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बेंगलोर टीम ने एक घोषणा की है कि जिसमें उन्होंने 19 मार्च को rcb अनबॉक्स प्रोग्राम करने जा रही है और इसके बीच कुछ बड़े ऐलान भी हो सकते हैं। साथ ही प्रोग्राम में डुप्लेसिस, ग्लेन मैक्सवेल समेत कई प्लेयर्स शामिल होंगे। दूसरी ओर खबर ये भी मिली है कि rcb फ्रेंचाइजी अपनी टीम का नाम भी बदल सकती है। अभी तक फ्रेंचाइजी अपना पूरा नाम रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर लिखती है, लेकिन अब नए सीजन में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु कर दिया जाएगा। इसका ऐलान भी rcb अनबॉक्स इवेंट में हो सकता है। rcb फ्रेंचाइजी ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट से इसको लेकर एक नए टीजर भी जारी किया है। इस टीजर में नाम बदलने के संकेत दिए हैं। उस टीजर में हम देख सकते हैं कि कांतारा फिल्म के स्टार एक्टर ऋषभ शेट्टी को दिखाया गया है और वो नाम के बदलाव को भी छेड़ रहे हैं। आप ऐसे ही अपडेट के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।